Hi friends welcome back to my channel. I hope आप आप लोग अच्छा से हूँ ज़ब ईब गी बनाने की रेस्पी जो मैं घर पे ही बनाती हूँगी, और बहुत सारे सेखा़ Gesund अर्बाटिख जब आप रह साए ज़ब अब अब यहां के समय घेल जा दानाूं ज़ीक है आप भर सकती है दोटें है जहीं, वर आपे का जो दोध है वो होता है पता πα्रा मैं पले के लाइप्र, दमें दरीध के नहीं निकलता है, कि हम तरह मुझाते है वर उसक्याइप समया है, अगर ईपनी है तो दबे को निकालते हैं difficn. यहा height के जो यहां इझाला के जो इंडियन लोग हैं जो वो किस तरह से घी बनाते हं गर पर तो आज में आप लोग के साद्थ सेर करने जारी हूँ तो आप लोग के लिए वहीं हेल्फूल होगा और आप भी इस तरह से घी बना सकते हैं घर पे तो और यह बहुत ही असान होता है ज्यादा मुस्किल भी नहीं होता और गी भी बहुत ही अच्छा इससे निकलता है तो चलिए मैं आप लोगे साइब करती हूं तो चलिए देखते हैं गी बनाने के कर्म होने के लिए रख देंगे यह ए यह आं सॉल्टेड बटर है और इससे मैं घी बनाऊंगी अगर आप ही बनाऊगे तो इस तरह से देखिए अन सॉल्टेड बटर होता है उसका घी बने उसे अच्छा बनता है और मैं अब इसे डाल दूँगी ज्यादा गर्म पैन में नहीं रखना चाहिए इसे जब पैन थुरा सा गर्म हो तभी बटर को डाल दे ज्यादा गर्म में नहीं तो सारे एक साथ वो धुआ सा जल जाएगा सारा उसका जो स्वाद होता है वो खराब हो सकता है कि दिखी मैंने डाल दिया है और मैंने यहां एक पैकेट बटर का ही घी बनाया है उससे ही बहुत एक बाटल तक के बराबर घी निकल जाता है बहुत कम बटर में बहुत अच्छे से घी निकल जाता है और इसे चलाते रहना है इसे छोड़ना नहीं है बीच बीच में आप छोड़ भी सकते हैं पर यह चेक करते रहना है कि नीचे से जलेना और गैस के फ्लेम को ज्यादा हाई नहीं रखना है मीडियम में रखना है प्लेम में रखना है इस तरह से देखी चलाते रहना है यह देखिए जब यह हलका सा इसमें देखिए जागसा आने लगे तो इसे तरग रहना है कम कर दे थोड़ा इसके जलाना नहीं है यह देखिए यह कम बटर में ही बहुत अच्छे से घी निकल जाता है और इसमें ज्यादा परशानी भी नहीं होती है बस इसका एक ध्यान रखना है कि यह जो बटर हो अनसॉर्टेड हो जिसमें नमक नहीं होता हो बटर वो यूज करें तो ज्यादा अच्छा होता है यह देखिए यह जिसे उपर से में जाग जाग सा हो गया था तो मैंने गैस को बंद कर दिया है और इससे ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी अब ज़्यादा भी ठंडा नहीं करना जब हलका गरम रह तभी आम इसे जिस बॉटल में आप घी रखना चाहते हैं उसमें रख दूंगी इस तरह से छान लेना है क्योंकि उसके नीचे थोड़ी से गंदगी जमा हो जाती है तो इसे छान लें घी को और इस तरह के बॉटल में मैंने रख लिया है और अब इसे ठंडा होने दे अब यह देखिए सीसे के बॉटल में मैंने रखा है अब इसे तुरंत बंद नहीं करना इसके धकन को जब तक गी थोड़ा सा थंडा नहीं हो जाए थोड़ा सा थंडा हो जाना चाहिए तब इसे बंद करें धकन तो फिर घी में ना पानी पानी सा खराब हो जाता है जल्दी घी तो जब घी देखिए इस तरह से ठंडा हो गया है जम गया है अब मैं इसके जखकन को में लगा कर बंद करके रख दूँंगी तेच्ग मेरी घी बनाने की रैस्पी पसंद आई होगी तो आप भी बनाई गर पर इस तरह से गी और इसी तरह बने रहे यह मेरे चैनल पे और अगर ये अपको यह यह राइसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक शेयर स्सक्रेब जरूर कर